Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, राजस्थान स्टेट के सेकेंड राउंड काउंसलिंग जो ऑफलाइन होनी है उसका शेड्यूल आ चुका है और इसके रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। राजस्थान के सेकेंड राउंड के लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन भी ओपन होते हैं। अगर जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो सेकेंड राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले इसका शेड्यूल बताऊंगा, उसके बाद में आपको इंस्ट्रक्शंस बताऊंगा कि सेकंड राउंड के लिए क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, उसके बाद में आपको प्रोसीजर बताऊंगा कि सेकंड राउंड में सीट अलॉट कैसे होती है। तो सबसे पहले हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो इसकी वेबसाइट पर जैसे ही हम visit करते हैं या नोटिफिकेशन दिया हुआ है, नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। तो इसके फ्रेश रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो सेकेंड दिसंबर 2020 से स्टार्ट है, यानी कि जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो सेकंड राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है पार्ट वन और पार्ट टू, उनको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में आपको इसमें रजिस्ट्रेशन के टाइम में एप्लीकेशन फ़ीस डिपॉजिट करनी होगी और उसके बाद में सिक्योरिटी फ़ीस डिपॉजिट करनी होगी। तो ये जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन है ये सेकेंड दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो रहे हैं और इनकी लास्ट डेट जो फीस डिपॉजिट की है वो 5 दिसंबर 2020 शाम 4 बजे तक है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट रात को है 5 दिसंबर 2020 को। उसके बाद में उसके बाद में आपको फीस रजिस्ट्रेशन फीस डिपॉजिट करनी है जो सिक्योरिटी फीस होती है, यानी कि जो सिक्योरिटी मनी है वो आपको MBBS सीट के लिए ही करनी है, BDS सीट के लिए करने की आवश्यकता नहीं है। वो गवर्नमेंट जो आप सीट लेना चाहते हैं, गवर्नमेंट की जो सीट लेना चाहते हैं उनके लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट टेन थाउजेंड रुपीज़ है और इसमें S C, S T, O B C, M B C candidate के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, यानी हाफ है वो। अगर प्राइवेट सीट आप लेना चाहते हैं, उसकी काउंसलिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए एक लाख रुपए है। आपने अगर ये फर्स्ट राउंड में डिपॉजिट कर दी है तो सेकंड राउंड में आपको डिपॉजिट करने की आवश्यकता नहीं है। ये सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट को करना है जो सेकंड राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। उसके बाद में जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए लिस्ट पब्लिश होगी, पीडब्ल्यूडी, डिफेंस, पीएम, इसके बाद में एसटीए और एनआरआई कैंडिडेट के लिए वो 6 दिसंबर को पब्लिश हो जाएगी। उसके बाद में इनका जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा फिजिकली वो सात दिसंबर 2020 को होगा। लेकिन जिन्होंने पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा रखा है इन कैटेगरी ने, जो PWD, defence, paramilitary, STA, NRI category के जो कैंडिडेट हैं, उन्होंने अगर फर्स्ट राउंड में ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा रखा है तो इनको सेकंड राउंड में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। सेकंड राउंड में इन कैटेगरी के वही कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाएंगे जो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं सेकंड राउंड के लिए। तो ये सात तारीख को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करना है सेकंड राउंड में जिन्होंने फ्रेश रजिस्ट्रेशन किया है। उसके बाद में प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो एट दिसंबर 2020 शाम पाँच बजे बाद में पब्लिश कर दी जाएगी। और जो वैकेंट सीट हैं वो टेंथ दिसंबर 2020 को डिस्प्ले होंगी। इसमें ऑल इंडिया की सीट भी रिवर्ट होके आ जाएंगी। इसके बाद में जो सीट अलॉटमेंट होगा वो ऑफलाइन होगा और ये गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जो सुभाष नगर में है जयपुर में, वहाँ पर ये ऑफलाइन होगा। कैंडिडेट को वहाँ प्रेजेंट होना होगा और वहाँ सेम डे ही वहाँ ही अलॉटमेंट होके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ ही डिपॉजिट होंगे। तो ये होगा 11 दिसंबर 2020 से 17 दिसंबर 2020 के बीच में होगा। जो शेड्यूल है वो अलग वेबसाइट पर डिस्प्ले कर दिया जाएगा कि कौन से कैंडिडेट को, कितने कैंडिडेट को कब आना है, कितने कैंडिडेट को कब आना है। ये उसके जो रजिस्ट्रेशन की जो लिस्ट है उसके मुताबिक ये डेट पब्लिश कर दी जाएगी। उसी डेट को आपको ऑफलाइन मोड के लिए यानी कि वहाँ प्रेजेंट होना होगा डेंटल कॉलेज जयपुर में। इसके बाद में जो कॉलेज में रिपोर्टिंग और ज्वाइनिंग, सॉरी जो रिपोर्टिंग और ज्वाइनिंग होगी वो जगह जो बताई जाएगी कि इस जगह आपको रिपोर्टिंग करनी है वो 11 से 21 के बीच में होगी और मेडिकल कॉलेज में आपका जो मेडिकल होगा वो 21 से 22 के बीच में होगा जिन कैंडिडेट को सीट मिल जाती है ऑफलाइन में। इसके बाद में कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, वो इंस्ट्रक्शंस मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो इसके लिए जो कैंडिडेट सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं राजस्थान स्टेट के लिए, तो उनको एक एंट्री टिकट लेना होगा। जैसे ही वो लॉगिन करेंगे, अपने लॉगिन में लॉगिन करेंगे, ऑफलाइन का जो शेड्यूल दिया गया है उसके एक दो दिन पहले जब वो लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर उनको एक एंट्री टिकट मिलेगा, उसको डाउनलोड करके आपने साथ में ले जाना है जो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं ऑफलाइन में। ऐसे कैंडिडेट जो वहाँ प्रेजेंट नहीं रह सकते, जैसे कि किसी भी कोविड के कारण या फिर किसी और किसी रीजन के कारण वो प्रेजेंट नहीं हो सकते हैं, तो वो किसी रिलेटिव या अपने पेरेंट्स को भेज सकते हैं, लेकिन एक अथॉरिटी लेटर देना होगा कि मैं इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, मैं अथॉरिटी देता हूँ कि ये मेरे पेरेंट्स या रिलेटिव मेरी जगह ये काउंसलिंग करवाएंगे, और वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाना होगा। वहाँ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की ही रिक्वायरमेंट होती है ऑफलाइन मोड में। इसके बाद में एलिजिबिलिटी, यानी कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं राउंड टू में। तो राउंड टू में पार्टिसिपेट वो कैंडिडेट कर सकते हैं जिन्होंने स्टेट के लिए रजिस्ट्रेशन किया है, चाहे वो फर्स्ट राउंड में किया हो या सेकंड राउंड में किया हो, स्टेट राजस्थान स्टेट के लिए रजिस्ट्रेशन किया है वो सारे कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने ऑल इंडिया के सेकंड राउंड में, एमसीसी के सेकंड राउंड में सीट ज्वाइन कर ली है, वो कैंडिडेट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। जिन्होंने, जिनको एमसीसी के सेकंड राउंड में सीट तो अलॉट हो गई लेकिन ज्वाइन नहीं किया है, वो तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने सेकंड राउंड में ज्वाइन कर लिया है, एमसीसी के ऑल इंडिया के सेकंड राउंड में ज्वाइन कर लिया है, वो कैंडिडेट राजस्थान के सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। इसके बाद में आगे इसमें लिखा है कि जो आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाई है या फिर नहीं करवाई तो 8 दिसंबर तक आपको ये सिक्योरिटी डिपॉजिट करवा देनी है। अभी कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने राउंड वन में गवर्नमेंट के लिए दस हज़ार रुपये सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाई है, लेकिन अभी वो प्राइवेट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो एक लाख रुपए प्राइवेट के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट है, दस हज़ार उन्होंने ऑलरेडी जमा करवा रखी है, तो नब्बे हज़ार रुपये उनको जमा करवाने होंगे। इसके अलावा पाँच हज़ार रजिस्ट्रेशन फीस होगा, तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड इन कैंडिडेट को डिपॉजिट करने होंगे। वो 8 दिसंबर 2020 शाम 5 बजे से पहले पहले ये फीस डिपॉजिट कर दें तो वो प्राइवेट के लिए भी एलिजिबल हो सकते हैं। अभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको वहीं ही सबमिट करने होंगे। फ्रेश अलॉटमेंट के टाइम में जो कैंडिडेट सीट लेना चाहते हैं, जिनको सीट अलॉट हो रही है, वहां उनको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे। जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में सीट ले ली है और एसएमएस या फिर डेंटल कॉलेज में डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट कर दिए हैं, उनको फीस की रिसिप्ट ले जानी होगी। उनको उनके डॉक्यूमेंट्स तो ऑलरेडी डिपॉजिट हैं, डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल उन्हीं को डिपॉजिट करने हैं जो सेकंड राउंड के लिए जिन्होंने फ्रेश रजिस्ट्रेशन किया है और फर्स्ट राउंड में उनको सीट नहीं मिली है या फिर ज्वाइन नहीं किया है। अगर किसी के डॉक्यूमेंट्स वहाँ डिपॉजिट हैं तो वो फीस की रिसिप्ट लेके जाएं। इसके बाद में सीट को अगर रेजिग्नेशन आपने कब देना है सीट का, तो ये आप अगर ऑफलाइन का जो शेड्यूल है 11 तारीख से, तो उस समय आप सीट रिजाइन कर सकते हैं अगर आपको फर्स्ट राउंड की सीट मिली है तो। अगर फर्स्ट राउंड की सीट आप नहीं लेना चाहते, आगे आप पार्टिसिपेट भी नहीं करना चाहते, तो उस समय आप उस सीट को रिजाइन कर सकते हैं। आपकी जो सिक्योरिटी मनी है वो आपको वापस मिल जाएगी। इसके बाद में आगे इसमें ये लिखा हुआ है कि आपको राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट ही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मॉपअप राउंड में तो ऑल इंडिया बेसिस पे होता है मॉपअप राउंड, इसमें तो मॉपअप राउंड में ऑल इंडिया के कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन सेकंड राउंड में सिर्फ राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट ही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके बाद में लिखा है कि कैंडिडेट को अलग से कोई सूचना नहीं भेजी जाएगी, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी, वेबसाइट पर आप लगातार चेक करते रहें। इसके बाद में इसमें ये दिया गया है कि अगर कोई कैंडिडेट अगर कोई कैंडिडेट अपनी सीट छोड़ना चाहता है, सीट छोड़ना चाहता है कोई भी कैंडिडेट, तो वो उस समय भी छोड़ सकता है, उससे पहले पहले भी छोड़ सकता है, नहीं तो ये अभी इसमें एक नोटिस दिया गया है, उस नोटिस से के अकॉर्डिंग आप कॉलेज को मेल करके या फिर इसकी जो राज यूजी मेडिकल का जो मेल आईडी दे रखा है उस पर मेल करके भी आप सीट छोड़ सकते हैं, पहले राउंड से पहले इसमें सीट छोड़ सकते हैं। एक इसमें इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि जो कैंडिडेट, जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है, जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है और वो उस सीट को एज it is रखना चाहते हैं, यानी कि वो आगे फर्दर उसको अपग्रेड नहीं करना चाहते हैं, तो वो कैंडिडेट को सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने की आवश्यकता नहीं है, उनकी सीट एज it is ही रहेगी। यानी कि जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है उन्होंने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करवा दिए हैं, फीस डिपॉजिट करवा दी है, उसी सीट को वो रखना चाहते हैं, आगे उसको अपग्रेड नहीं करना चाहते हैं, तो उनको सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में मैं आपको बताऊं कि इसका प्रोसेस क्या होता है, जो ऑफलाइन है उसका प्रोसेस क्या होता है। तो ऑफलाइन का प्रोसेस ये होता है कि कैंडिडेट को वहाँ प्रेजेंट होना होता है और जिस समय उसका कैंडिडेट का जिस सीनियरिटी पर उसका नंबर आता है वहाँ तक अगर कोई सीट खाली होती है, जिस जिस कॉलेज में सीट खाली होती है, सीट वैकेंट होती है, उन कॉलेज को वो चुन सकता है कि मैं इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता हूँ, तो बोर्ड उसको उसी समय उस कॉलेज के लिए अलॉटमेंट दे देगा। यानी कि जिस कॉलेज में वैकेंट सीट रहेंगी और स्टूडेंट चाहता है कि मैं इस कॉलेज में सीट लेना चाहता हूँ, तो उस वैकेंट सीट पर वो एडमिशन ले सकता है और तुरंत ही अलॉटमेंट लेटर उसको दे दिया जाता है। ये प्रोसीजर होता है सेकंड राउंड का। तो ये जानकारी थी राजस्थान के सेकंड राउंड के बारे में। बाकी आपको समय-समय पर जानकारी दे दी जाएगी। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद।